नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही यूट्यूब चैनल GO vlogs पे। देखिएगा, एक महिला का पाम हमारे सामने है और इस पाम की अगर हम आकृति देखते हैं तो एक आयताकार आकृति यहाँ पे दिखाई दे रही है। और अगर करियर के मामले में देखा जाए तो आयताकार हथेली अगर होती है तो ऐसा व्यक्ति दार्शनिक किस्म का होता है और ऐसे लोगों का बोलने से ज़्यादा काम चलता है, शारीरिक मेहनत थोड़ी सी कम करनी पड़ती है ऐसे लोगों को। दूसरी बात, हथेली को अगर हम साधारण दृष्टि से देखते हैं तो पूरी हथेली के इस क्षेत्र में छोटी-छोटी बारीक रेखाएं एक मकड़ जाला की तरह फैली हुई दिखाई दे रही है, जो व्यक्ति के वर्तमान समय को बताती हैं। देखिएगा, जब भी छोटी-छोटी रेखाएं मकड़ जाले की तरह हमारी हथेली में फैलती हैं तो ये मानसिक तनाव को बढ़ाती हैं, ये कन्फ्यूजन की स्थिति को बढ़ाती हैं, ये निर्णय लेने की क्षमता में असर डालती हैं, ये दुविधा को बताती हैं, ये व्यक्ति के जीवन में संघर्ष को उत्पन्न करती है। व्यक्ति के जीवन में संघर्ष के साथ-साथ करियर और धन के मामले में अड़चनों को देती हुई दिखाई देती है। ज़्यादातर ऐसा व्यक्ति मानसिक तनाव में रहता है और उसका जो डेवलपमेंट है, उसकी जो प्रगति है, चाहे कोई भी काम हो, उस काम में अड़चने ज़्यादा आती हैं। मतलब शादी कर रहा हो तो शादी के काम में अड़चन आ जाएगी, प्रेम कर रहा हो तो प्रेम के मामले में अड़चन आ जाएगी, या कोई और काम कर रहा हो, सोच रहा हो तो योजनाओं में अड़चन आ जाएगी, जो काम कर रहा है उसका विस्तार नहीं हो पाएगा, धन की स्थिति लगातार गिरती जाएगी, या धन अगर आ रहा हो हथेली में तो हथेली में धन नहीं टिक पाता है। बाहर कैसे भी रहे, लेकिन जब घर के अंदर आते हैं तो मानसिक तनाव में वृद्धि ज़्यादा होती है, अगर हथेली में इस तरह की लकीरें रहती हैं तो। देखिएगा, आपकी हथेली में एक नेगेटिव ऊर्जा यहाँ पे दिखाई दे रही है। इसका विधिवत तरीके से मैं लिख करके एक वैज्ञानिक उपाय भेज रहा हूँ। अगर आप विधिवत तरीके से करती हैं तो निश्चित ही जीवन में इसका जो कुप्रभाव आपके जीवन में चल रहा है वो आपके जीवन से हट जाएगा और जो काम आपके अटके हुए हैं वो निश्चित ही जो है ठीक होने शुरू हो जाएंगे।
पूरी हथेली का विश्लेषण करता हूँ। उससे पहले अपने तमाम दर्शकों से एक निवेदन जरूर करना चाहूँगा। दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जब ये वीडियो चल रही है, इसके नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, आपको वो बटन दबाना है। साथ में ही घंटी का एक आइकन होगा, उसको भी दबाना है, ऑल कर लेना है। सबसे पहले हस्तरेखा से संबंधित, पामिस्ट्री से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियोज देखने के लिए देखिएगा। अगर आप हस्तरेखा में रुचि रखते हैं, पामिस्ट्री सीख रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि हमारे चैनल पर रियल हथेली का विश्लेषण किया जाता है और प्रत्येक हथेली में जो रेखाएं हैं, हथेली का जो आकार है, हथेली में बैठे जो ग्रह हैं, अलग-अलग हथेली में अलग-अलग फल देते हैं। अगर आप सीख रहे हैं या रुचि रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जब भी मैं किसी एक हथेली का वीडियो अपनी चैनल में अपलोड कर दूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको जाएगा और आप अपने समय के अनुसार उसको देख सकते हैं और उसका भरपूर लाभ ले सकते हैं। चलें हथेली का विश्लेषण करते हैं। देखिएगा, हमारी हथेली में दो आचार्य बैठते हैं और दोनों आचार्यों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत हमारी हथेली में होती है। हमारे प्रथम आचार्य बैठते हैं देवगुरु बृहस्पति, जो देवताओं के गुरु हैं, ज्ञान के भंडार हैं और हमारे जीवन काल में मान सम्मान और प्रतिष्ठा को जन्म देते हैं, धन को देते हैं। वो हैं आपकी जो इंडेक्स फिंगर है, जिसको हम संस्कृत में तर्जनी कहते हैं, उसका जड़ वाला भाग, इसको अंग्रेजी में जुपिटर का माउंट कहते हैं। हथेली में इसका बृहस्पति का पर्वत या गुरु का पर्वत हिंदी में कहते हैं। और दूसरे जो आचार्य बैठते हैं वो हैं हमारे अंगूठे के नीचे का जो ये भाग है, जिसको अंग्रेजी में वीनस का माउंट कहते हैं और हिंदी में इसे शुक्र का पर्वत कहते हैं। ये भी आचार्य हैं, लेकिन ये शुक्राचार्य जी हैं, ये दैत्यों के गुरु हैं और इनकी आवश्यकता हमारी हथेली में बेहद ज़रूरी है। ये देवताओं के गुरु नहीं हैं, ये दैत्यों के गुरु हैं, शुक्राचार्य जी हैं और भगवान शंकर के शिष्य हैं और हमारी पर्सनालिटी को निखारते हैं, हमारे जीवन में यश की प्राप्ति करवाते हैं, लग्जरियस जीवन के मालिक हैं ये। अगर ये आपकी हथेली में अच्छे हैं तो आपका जीवन सुखमय रहेगा, आपका जीवन जो है एक लग्जरी से भरपूर रहेगा। लग्जरी का स्वाद आप अपने जीवन में ज़रूर लेंगे।
आगे जब हम पर्वतों पे आएँगे तब इसके बारे में आपको बताएँगे। देखिएगा जो आपकी इंडेक्स फिंगर है अच्छी खासी लंबी है, लेकिन हल्के रूप में बीच वाली उंगली है ना, ये इसकी तरफ ढल रही है। इसका मतलब है आपके अंदर धार्मिक भावनाएँ अच्छी खासी हैं, ईश्वर के प्रति विश्वास करने वाला व्यक्तित्व आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। देखिएगा यहाँ पे जो मिडिल फिंगर है अच्छी खासी लंबी है और ये शनि की फिंगर है, और ये फिंगर बता रही है कि कर्मशील हैं आप, मेहनत पर विश्वास करते हैं, लेकिन हल्के रूप से ये लगता है कि इस उंगली की तरफ ढल रही है, पर उतना नहीं लग रहा। कोई भी काम हो बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद ही सफलता की प्राप्ति आपको होती है। यहाँ पे देखेंगे आपकी जो रिंग फिंगर है, जिसमें आपने ये रिंग भी पहनी हुई है, इसको सूर्य की उंगली कहते हैं। ये यहाँ पे ढल रही है बीच की उंगली की तरफ, और जब ये सूर्य की उंगली बीच की उंगली मतलब शनि की उंगली की तरफ ढलती है तो व्यक्ति के अंदर नेम फेम और धन पाने की इच्छा को प्रबल करती है। यही इस समय ये करती हुई चली आ रही है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो आपकी जो सबसे छोटी उंगली है, जिसे हम कनिष्ठा कहते हैं, बुद्ध की उंगली कहते हैं, ये यहाँ पे ढल रही है। झुकाव जो इसका है वो रिंग फिंगर की तरफ है, मानी सूर्य की उंगली की तरफ। ये बता रही है कि आप भी संसार की तरह ही सोचती हैं, धन पाने की इच्छा प्रबल रूप लेती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। और देखिएगा आप में सूर्य के गुण और बृहस्पति के गुण बराबर दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे लीडरशिप की क्वालिटी जितनी है आपके अंदर, हिम्मती स्वभाव और रिस्क लेने की क्षमता भी बराबर दिखाई दे रही है। सभी उंगलियों का अगर झुकाव देखें तो इसकी इस तरफ है, इसकी इस तरफ है, इसका इस तरफ है, मतलब बीच वाली उंगली की तरफ यहाँ पे वर्तमान में सभी उंगलियों का झुकाव दिखाई दे रहा है। ये थोड़ा नेगेटिव है, इसमें शनि के नेगेटिव गुणों में वृद्धि होती है, और जब शनि के नेगेटिव गुणों में वृद्धि होती है तो व्यक्ति कई बार दुखी हो जाता है। जीवन काल में सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी आती है और बार-बार अड़चनों का व्यक्ति को सामना भी करना पड़ता है। खासकर अगर नौकरी कर रहा हो तो नौकरी के मामले में व्यक्ति को तनाव की स्थिति भी झेलनी पड़ती है।
यहाँ पे हमने आपकी उंगलियाँ देखी, उनका झुकाव देखा, उनका जो है आकार प्रकार देखा। अब थोड़ा अंगूठा देखते हैं। आपका अंगूठा बड़ा खूबसूरत है और लंबा दिखाई दे रहा है, बहुत अच्छा है। ऐसे व्यक्तियों का कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छा रहता है, लचीला है, मानी परिस्थिति के अनुसार ढलने वाला व्यक्तित्व आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसका पहला पोरवा देखें तो नुकीला है और लंबा है। जीवन काल में बहुत सारी इच्छाएँ हैं और बहुत सारी इच्छाओं को ये अंगूठा का आकार प्रकार जन्म दे रहा है। इच्छा शक्ति की कोई कमी यहाँ पे नहीं दिखाई दे रही है। सेकंड पोरवा भी अच्छा खासा लंबा है। ज़्यादातर मामलों में अपनी बात को लॉजिकल तरीके से रख पाने में जो है यहाँ पे आप सुदृढ़ दिखाई दे रहे हैं। दूसरी चीज़ अगर देखें, दोनों पोरवों के बीच में एक सुंदर सा यव की आकृति बनती हुई दिखाई दे रही है और चंद्रमा आपका बड़ा खूबसूरत यहाँ पे दिखाई दे रहा है, गद्दी नुमा दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है भावुक किस्म का व्यक्तित्व आपका है, नाजुक हृदय वाला व्यक्तित्व आपका यहाँ पे है और ज़्यादातर मामलों में आप तहजीब पसंद हैं, अच्छा सलीके से जीवन जीना आपको अच्छा लगता है। दूसरी बात अगर यहाँ पे देखें, ये अगर पूर्ण रूप ले लेता है तो निश्चित तौर पे जो है आपको अपनी कमाई हुई पैसों से अपने घर का सुख जरूर मिलेगा। अब हम थोड़ी रेखाओं पे चलते हैं, फिर उसके बाद आपके ग्रहों की स्थिति पे चलेंगे। देखिएगा, सबसे मेन रेखा आपकी यहाँ पे है और ये है आपकी हृदय की लकीर। हृदय की लकीर सीधा निकल रही है और गुरु बृहस्पति से यहाँ पे युक्ति बना रही है। इसको समझने की कोशिश करें। जब हमारी हृदय की लकीर, जो रिश्तों की लकीर होती है, हमारी हृदय की लकीर होती है, रेखा होती है जो, ये आचार्य बृहस्पति देवताओं के गुरु हैं ना, उनसे जब संपर्क कर लें, उनसे जब युक्ति बना ले, तो ये बहुत श्रेष्ठ अवस्था है। आप केवल अपने स्वार्थ के लिए नहीं, आप सबके लिए सोचते हैं। अपने क्षेत्र में अच्छी खासी नॉलेज को अर्जन करते हैं, बुद्धिमत्ता से काम लेती हैं और तेजस्वी हैं। प्रेम के मामले में सर्वश्रेष्ठ हैं। हृदय की गहराई से प्रेम करती हैं आप, और जो आपसे मन से जुड़ जाता है ना, अंत तक उसका साथ देती हैं, निभाने वाला व्यक्तित्व आपका है। लेकिन स्वाभिमानी है, और स्वाभिमान में कई बार अभिमान का पुट भी आता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। पूर्ण विश्वासी हैं आप, निर्मल हृदय आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर नौकरी कर रही हो तो जब आपका सूर्य और आपका शनि पुष्ट और भव्य अवस्था में आएगा तो निश्चित ही आपको मान पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति तो होगी, लेकिन साथ में आप ऊंचा पद भी पाएंगे, इसमें शंका नहीं दिखाई दे रही है। हाँ, जिस तरह से आपकी जो है हृदय की रेखा भव्य अवस्था लेती हुई दिखाई दे रही है, तो आप उच्च पद पाने के योग्य हैं, इसमें कोई शंका नजर नहीं आ रही है। लेकिन जैसे ही आपके जीवन से ये नेगेटिव ऊर्जा बाहर निकल जाएगा, इसका प्रभाव निकल जाएगा और आपका विशेषतर शनि और आपका जो है विशेषतर जो है सूर्य भव्य और सुंदर अवस्था में आ जाएंगे और बृहस्पति जो है अपने उच्च स्थान में बैठ जाएंगे, तो आप जिस भी प्रकार हो, चाहे आप व्यापार ही करें, चाहे आप नौकरी करें, कोई और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करेंगे, ये निश्चित यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर शादी वगैरह का कोई मामला होगा तो आपका बृहस्पति जो है पूर्ण रूप से यहाँ पे झुका हुआ दिखाई दे रहा है शनि की तरफ। इसमें ये बहुत ज़्यादा देर लगाने की संभावना को जन्म दे रहा है और कहीं ना कहीं जब ये शनि की तरफ ज़्यादा ढलता है तो व्यक्ति को पारिवारिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है अपने जीवन काल में। और जिस तरह से आपकी हृदय रेखा को ये शनि रेखा पे बहुत सारी रेखाएं काट रही हैं, तो निश्चित ही पारिवारिक समस्याओं का सामना ज़्यादा करना पड़ता है। और दूसरी बात है कि इस तरह से अगर ये शनि पर्वत पर बहुत सारी रेखाएं हों और शनि पर्वत गहरा हो जैसा आपका हो और बृहस्पति इसकी तरफ ढल रहा हो, तो व्यक्ति को ज़्यादातर अकेलापन का शिकार होता है और दुनिया से अलग थलग पड़ जाता है, महसूस होता है उसे, और फिर ये स्थिति अवसाद को जन्म देती है। और इसके अलावा इस तरह से भाग्य रेखा में अड़चने हों, विवाह रेखा में इस तरह से अड़चने हों, तो करियर और आर्थिक मामलों में भी समस्या उत्पन्न होती है और इसे हस्तरेखा में अनलक्की माना जाता है। और ज़्यादातर मामलों में शादी संबंधी या दाम्पत्य जीवन संबंधी जो चीज़ें हैं उनमें कहीं ना कहीं व्यक्ति को थोड़ा सा ही सही लेकिन समस्याओं की संभावना दिखाई देती है।
दूसरी लकीर अगर हम यहाँ पे आपकी देखें, आपकी मस्तिष्क की रेखा इस तरह से आती हुई दिखाई दे रही है और यहाँ पे ब्रांच दिख रही। एक तो मस्तिष्क रेखा लंबी है और चंद्रमा से युक्ति बना रही है, ये बहुत अच्छा है। कल्पनाशीलता ज़्यादा है क्योंकि ये कल्पनाओं का ग्रह है। क्रिएटिविटी बहुत अच्छी है, किसी न किसी आर्ट में, किसी न किसी कला में मन डूबा रहता है। सोचने की शक्ति बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है। एक ब्रांच पे सूर्य का ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है, जिसके कारण प्रसिद्धि पाने की, नेम और फेम पाने की इच्छा को प्रबल रूप देती हुई यहाँ पे मस्तिष्क रेखा दिखाई दे रही है। दूसरा, बृहस्पति थोड़ा कमजोर है, जिसके कारण जो मस्तिष्क रेखा है और चंद्रमा से मिलन कर रही है तो चिंतातुर स्वभाव को भी जन्म देती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। यहाँ पे अगर हम देखें आपकी जीवन की रेखा को, जीवन की रेखा शुद्ध है, साफ है। निश्चित ही अन्य ग्रहों की वजह से, अन्य रेखाओं की वजह से जीवन में संघर्ष, दुविधा और आर्थिक और करियर के मामलों में समस्या, दाम्पत्य जीवन के मामले में थोड़ी सी समस्या रह सकती है, लेकिन जीवन में निरंतर उन्नति भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। और परिवार के प्रति देखा जाए तो समर्पण की भावना भी दिखाई देती हुई नजर आ रही है। और यहाँ से आप देखोगे आपकी जो भाग्य की रेखा है ये इस तरह से जाती हुई और यहाँ पे से धूमिल होती हुई दिखाई दे रही है। मानी ये करियर की रेखा है और ये धन की रेखा है। ये चंद्रमा के प्रभाव लिए हुए यहाँ पे जाती हुई दिखाई दे रही है। ये रेखा बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम कराती है, तब जाके व्यक्ति को बयालीस से लेके पैंतालीसवें वर्ष के बीच में चैन मिलता है और पैंतालीसवें वर्ष के आसपास भाग्योदय होता है। लेकिन जब ये रेखा भाग्योदय कराती है <coughs> सॉरी, तो निश्चित ही डेली अर्निंग ऐसे व्यक्ति को होती है। वाहन का सुख, मकान का सुख और व्यापार का सुख ऐसे लोगों को मिलता है। यहाँ पे थोड़ा स्थिति अलग है। यहाँ पे यहाँ तक मनी मस्तिष्क की लकीर तक ये सीधी और साफ सुथरी जा रही है। और मस्तिष्क की रेखा का मतलब होता है जो निर्णय ले, मगर उसके बाद धीमी हो गई है, लुप्त सी हो गई है कहीं ना कहीं।
जल्दबाजी में हो या किसी कारणवश हो, गलत निर्णय ले सकते हैं और उस एक गलत निर्णय के कारण अपने विकास को अवरुद्ध कर सकते हैं। दूसरा, यहाँ पे से जब आगे जा रही है तो बहुत सारी रेखाएँ इसको काट रही हैं। इसका मतलब है कि वर्तमान समय में करियर और धन के मामले में और रिश्तों के मामले में आपको थोड़ा संभल कर रहना ज़रूरी है, क्योंकि कहीं ना कहीं संघर्ष और स्थिति की यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब एक चीज़ और देखिएगा, यहाँ पे इसको मिटा लेता हूँ, थोड़ा समझने की कोशिश करिएगा। यहाँ पे जीवन की रेखा से एक रेखा निकल करके आपको बुद्ध की ओर जा रही है, एक रेखा यहाँ से निकल करके बुद्ध की ओर जा रही है, कहीं ना कहीं दो रेखाएँ निकल करके बुद्ध की ओर जाती हुई दिखाई दे रही है। इसका मतलब है कि आपके अंदर व्यापारिक गुणों में बहुत ज़्यादा वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन व्यापार में सफलता अभी नहीं दिख रही है। दूसरी बात देखोगे, आपकी जो करियर और धन की रेखा है वहाँ से निकलकर आपकी सूर्य रेखा जाती हुई दिखाई दे रही है। और जब सूर्य रेखा भाग्य की रेखा से आरंभ होती है तो जो ये भाग्य की रेखा है इसके गुणों में ये वृद्धि कर और इसकी जो शक्ति है उसको दुगना कर देती है। मानी जो आपका करियर का मामला है और धन के मामला है उसकी शक्ति को दुगना कर देती है। लेकिन ये रेखा जितनी स्पष्ट हो और सुंदर हो, आपका उन्नति का क्षेत्र उतना ही विस्तृत और उन्नति भी बहुत अधिक होगी। लेकिन यहाँ पे सूर्य पर्वत जहाँ पे ये पूछ रही है, ये भव्य नहीं है। इसका मतलब है वर्तमान समय में जितना आप मेहनत कर रहे हैं, जितना आप परिश्रम कर रहे हैं, उस हिसाब से न तो उसका श्रेय मिल पा रहा है, न उसका क्रेडिट मिल पा रहा है। चाहे आप नौकरी कर रहे हो, चाहे आप व्यवसाय कर रहे हो, कहीं ना कहीं वो विस्तार नहीं मिल पा रहा है जिस विस्तार की आपको संभावना है। जो क्वालिटी और जो योग्यता आपके अंदर है उस हिसाब से जो है चीज़ें उभर कर नहीं आ पा रही हैं। इसका सीधा सीधा मतलब यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है। अब इन सब का तो मैं उपाय दूँगा, फिलहाल मैं विश्लेषण ही कर रहा हूँ। यहाँ पे देखो, एक आपकी मस्तिष्क की रेखा है, यहाँ से एक रेखा निकल करके इस तरह से गुरु पर्वत से युक्ति बना रही है। और जब कोई रेखा निकल गुरु पर्वत से संबंध बना लेने तो जातक उच्च कोटि का बुद्धिमान और जातक का जो व्यक्तित्व होता है ऐसा होता है कि अपनी वाणी से वो किसी को भी अपनी तरफ आकर्षित कर ले।
और अगर ये स्पष्ट हो और आपका जो है सूर्य, शनि और आपका बृहस्पति भी भव्य हो तो ऐसे लोग नोबेल पुरस्कार विजेता भी हो सकते हैं। यही वो जगह है जहाँ गुरु का संबंध हो जाए तो व्यक्ति श्रेष्ठ हो जाता है। ये बहुत कम हथेली में ये रेखा मिलती है। इसका उपयोग कीजिएगा, अपने गुरु को भव्य बना लीजिएगा। और मस्तिष्क जब ज्ञान से मिलता है, मस्तिष्क जब नॉलेज से मिलता है तो ये चमत्कार ही करता है। यही रेखा आपकी हथेली में यहाँ पे दिखाई दे रही है। एक बहुत सुंदर रेखा आपकी हथेली में और दिखाई दे रही है। देखिएगा, आपकी हथेली में एक शानदार मंगल की रेखा भी दिखाई दे रहा है और मंगल क्षेत्र पे ही है। निश्चित रूप से जब आपका इस क्षेत्र से जो नेगेटिव ऊर्जा अपना घर कर चुकी है, यहाँ से हटती है, तो इस रेखा का प्रभाव दुगना हो जाएगा और आपको जो है दूसरों का सहयोग बहुत अच्छा मिलेगा और ईश्वर की जो कृपा आपके अंदर बनी हुई है वो विशेष रूप से फलदायी होगी। और ये लव मैरिज का भी बहुत अच्छा सिग्नल माना जाता है। अगर आपके हथेली में ये है और आपके जिसको आप चाहती हैं उसकी हथेली में भी ये है तो लव मैरिज होना निश्चित यहाँ पे दिखाई देता है। दूसरा, ये रेखा ये इंगित करती है कि आप में अच्छी प्रतिभा है और तीव्र बुद्धि है। सोचने और समझने की शक्ति भी आप में विशेष रूप से मौजूद है और जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का भी आप सामर्थ्य रखते हैं। निश्चित ही ढाई से तीन सालों के बाद जब आपके सूर्य और शनि और आपका बृहस्पति पुष्ट और भव्य अवस्था में आएंगे और नेगेटिव ऊर्जा अपना प्रभाव छोड़ देगी तो आपका जो व्यक्तित्व है वो अच्छा खासा प्रभावशाली रहेगा। इस बात की ओर ये इशारा करता हुआ दिखाई दे रहा है। सभी लगभग हमने रेखाएं देख ली हैं और देखिएगा कुछ रेखाएं ऐसी होती हैं, बहुत सारी रेखाएं हैं आपकी हथेली में, सबका वर्णन इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि ये नेगेटिव ऊर्जा है। हर रेखा जो है अच्छा फल नहीं दे रही है। जो जो मुख्य रेखाएं थी उनके बारे में मैंने बता लिया है। अब हम चलते हैं आपके ग्रहों की ओर, आपके ग्रह दशा क्या कह रही है। सबसे पहले देखिएगा यहाँ पे एक चीज़ छूट गई है, आपके बृहस्पति पर मछली का चिन्ह बन रहा है और ये फिश साइन हथेली में किसी भी ग्रह के ऊपर बने सबसे पहले व्यक्ति को क्रिएटिव बनाती है और इसको अच्छा माना जाता है। जिस पर्वत पर बैठती है उसके अनुरूप ये फल देती है, लेकिन पर्वत की स्थिति क्या है इस पे भी जो है ध्यान करना जरूरी है। मछली तो है, गुरु पे बैठ रही है, बहुत अच्छा है। ऐसा व्यक्ति अगर सब कुछ सही रहे तो दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति करता है और समाज में एक विशेष जो है दर्जा प्राप्त करता है। लेकिन यहाँ पे जिस पर्वत से इसको ऊर्जा मिलनी है, एनर्जी मिलनी है, वो पर्वत साधारण भाव में है, जिसके कारण इस मछली का कोई भी प्रभाव आपके जीवन पे नहीं पड़ रहा है। देखिएगा, ये अंगूठा है और इसके नीचे का जो ये भाग है इसको हम शुक्र का पर्वत कहते हैं। और ज़्यादातर मेरे जो व्यूअर्स हैं ये जानते हैं कि कला है, सौंदर्य है और सुंदरता है। इन्हीं सब चीज़ों के लिए और सुखद जीवन के लिए इसका हथेली में पुष्ट होना, सुंदर होना बहुत ज़रूरी है। आपकी हथेली में देखा जाए तो ये शुक्र का पर्वत सुंदर रूप से उभरा हुआ दिख रहा है, तेजोमय अवस्था में है। आप भी तेजस्वी होंगी, आपका चेहरा भी बहुत सुंदर होगा, सुंदरता आकर्षण आपके अंदर विद्यमान होगा और हर परिस्थिति को हंसते हंसते झेलने की क्षमता भी ये देता हुआ दिखाई दे रहा है। नई चीज़ों के प्रति रुझान बना हुआ दिख रहा है। परिवार का साथ और सहयोग बृहस्पति के पुष्ट और सुंदर होने पर आपको अच्छा मिलेगा। अपनी पर्सनैलिटी पर ध्यान देना, अपने को मेंटेन रखना, सज संवर कर रहना और लग्जरी के प्रति जो है आकर्षित होना, ये चीज़ें शुक्र देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन इसमें वर्तमान समय में बहुत सारी छोटी-छोटी रेखाएं हैं, थोड़ा सा मानसिक तनाव भी ये दे रहा है और बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा कठिनाइयों के बाद भी आपके नज़रिए से देखा जाए तो अभी अभाव की स्थिति ही यहाँ पे दिखाई दे रही है। निम्न मंगल देखें, इस तरह से रेखा भी है और इस तरह से एक शानदार वर्ग का चिन्ह यहाँ पे बन रहा है। और जब निम्न मंगल पे वर्ग का चिन्ह बनता है, व्यक्ति को अपने जीवन काल में निश्चित ही अचल संपत्ति का लाभ प्राप्त होता है। जिस तरह से ये है, हल्के रूप में तनाव तो दे रहा है, लेकिन एनर्जेटिक स्वभाव रहने वाला है और देखा जाए तो पराक्रम बहुत अच्छा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। गुरु पर्वत देखा जाए, जिसे हम आचार्य बृहस्पति कहते हैं, इस समय जो है ये शनि की तरफ ढल रहा है, कहीं ना कहीं आंशिक रूप से ही सही, लेकिन पारिवारिक समस्याओं को जन्म देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है और कहीं ना कहीं जो है अगर शादी का मामला हो तो उसमें थोड़ा देर लगाता हुआ दिखाई दे रहा है। और सामान्य भाव में बैठे हुए हैं तो धन की स्थिति हो या जो है करियर का मामला हो, सब कुछ साधारण यहाँ पे दिखाई दे रहा है। शनि जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा गड़बड़ अवस्था में है और जब शनि बहुत ज़्यादा गड़बड़ अवस्था में रहता है तो ऐसा व्यक्ति ज़्यादातर मामलों में इस्तेमाल ज़्यादा होता है, धोखा ज़्यादा खाता है और करियर के मामले में हो, धन के मामले में हो, हमेशा ही जीवन में चाहे कितना भी अच्छा हो, खुशियों में कमी देने का ये कार्य करता है और हर जगह व्यक्ति को अड़चनों का सामना करना पड़ता है। यहाँ पे देखा जाए तो शनि बेवजह की चिंताएँ देता हुआ भी दिखाई दे रहा है। सूर्य भी आपका बहुत ज़्यादा डैमेज है, जिसके कारण आपकी मेहनत का, आपके परिश्रम का न तो पूरा श्रेय मिल रहा है, न पूरा जो है क्रेडिट आपको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। बुध का माउंट देखें तो बुध का माउंट भी कमजोर दिखाई दे रहा है, जो व्यक्तित्व के साथ साथ जो है वाणी की शक्ति और पर्सनैलिटी की जो ताकत है उस पर भी असर डालता हुआ दिखाई दे रहा है। आपका अगर यहाँ पे देखा जाए उच्च मंगल, ये पराक्रम को, एनर्जेटिक स्वभाव को जन्म देता हुआ दिखाई दे रहा है। चंद्रमा आपका देखें तो बड़ा खूबसूरत यहाँ पे दिखाई दे रहा है, एक सौंदर्य लिए हुए यहाँ पे दिखाई दे रहा है जो बहुत अच्छा है। कैसा भी जीवन रहे, जब नेगेटिव ऊर्जा अपना घर छोड़ दे, अपना प्रभाव छोड़ दे और जीवन काल में जब सूर्य और शनि और बृहस्पति जो है भव्य अवस्था में आ जाए तो इसका प्रभाव और ज़्यादा बढ़ जाएगा और ये मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूती आपको देगा। हाँ, कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहने वाला है। शरीर में कितनी भी समस्या हो जाए लेकिन इस चंद्रमा की वजह से मन मजबूत रहेगा। चंद्रमा आपका मजबूत है तो निश्चित तौर पे पाचन तंत्र भी मोटे तौर पर ठीक रहेगा। हाँ, ये चीज़ है कि आपका ये खूबसूरत चंद्रमा शरीर का हार्मोनल सिस्टम को बढ़िया करता हुआ दिखाई दे रहा है, आपको क्रिएटिव रखे हुए ये दिख रहा है और माँ है तो माँ का सुख अच्छा मिलेगा। आपकी चंद्रमा हथेली में बेहतर है, चंद्रमा हथेली में मजबूत है। जीवन काल में अपने से अपोजिट सेक्स का अच्छा खासा जो है आपको देखा जाए तो सहयोग मिलेगा और सकारात्मक सोच आपकी बनी रहेगी, इस बात की और ये इशारा कर रहा है। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण कर लिया है। उपाय को विधिवत तरीके से लिख करके भेज रहा हूँ, करने की आप कोशिश करिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।